हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्कॉलरशिप के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको एक गुड न्यूज़ देनी है और वो गुड न्यूज़ ये है, स्कॉलरशिप डिपार्टमेंट की तरफ से स्कॉलरशिप की फ़ाइनल लिस्ट जारी कर दी गई है। अब आप लोग चेक कर सकते हैं किस स्टूडेंट को कितना अमाउंट मिला है स्कॉलरशिप का। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम स्कॉलरशिप से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूं आप लोग अपने मोबाइल से किसी भी स्टूडेंट का स्कॉलरशिप का अमाउंट किस तरह से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और वहाँ पे सर्च कर लेना है सरकारी जॉब डॉट सी ओ। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप लोग वहाँ से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउज़र पर भी सर्च कर सकते हैं सरकारी जॉब डॉट सी ओ। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर पहुँचेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जहाँ पर आपको सिंपली नीचे आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग कुछ इस तरह का इंटरफेस देख सकेंगे, जहाँ पे आपको simply NSP pre and post matric scholarship 2020 पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक फिर से न्यू पेज पे पहुंच जाएंगे, जहां पे आप लोग स्कॉलरशिप से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ पढ़ सकेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सिंपली नीचे आ जाते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग 3 से 4 लिंक्स देख सकेंगे, जहाँ पे आप लोग लास्ट सेकंड ऑप्शन जो है NSP section list के आगे जो क्लिक here लिखा है, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ से डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेनी है। हम यहाँ से डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर आपको सिंपली एकेडमिक ईयर सेलेक्ट कर लेना है कि आप लोग किस ईयर का देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम लोग 2019-20 का देखना चाहते हैं। उसके बाद आपसे पूछेगा आपकी जो एप्लीकेशन है वो किस टाइप की है, फ्रेश है या रिन्यूअल। आपको एक चीज़ बता दें, रिन्यूअल का तो अपडेट हो चुका था, मगर फ्रेश कैटेगरी के स्टूडेंट्स का अपडेट नहीं हुआ था, जो कि अब अपडेट हो चुका है। तो यहाँ पर हम लोग फ्रेश पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपसे पूछेगा आपकी मिनिस्ट्री कौन सी है, ठीक है। यहाँ पर जो हमारी मिनिस्ट्री है वो है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछेगा स्कीम, यहाँ पे आपको सिंपली अपनी स्कीम सेलेक्ट कर लेनी है, जौन सी भी आपकी स्कीम है, यानी कि post matric, pre matric and professional and technical courses, यहाँ पे हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपसे पूछेगा आपका स्टेट कौन सा है, यहाँ पे हम लोग स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट ले लेना है कि आपका डिस्ट्रिक्ट ज़िला कौन सा है, ठीक है। अब देखिए जो ये नीचे के दो ऑप्शन हैं ये इस साल से बढ़ गए हैं, यानी कि आपको यहाँ पे अपना नेम डालना है और ये मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद कैप्चा कोड डाल के सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आप जैसे ही डालेंगे उसके बाद सबमिट करेंगे, जो आपकी लिस्ट है स्कॉलरशिप की वो ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो ये सारी डिटेल्स मैं फिल करता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कि आपको आगे क्या करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने अपना ओटीपी डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली कंफर्म ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने स्कॉलरशिप की जो लिस्ट है वो ओपन हो जाएगी, जो कि लेटेस्ट लिस्ट है। ठीक है, यानी कि जो फाइनल लिस्ट है वो यहाँ पर ओपन हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सभी स्टूडेंट्स की जो लिस्ट है वो यहाँ पे ओपन हो चुकी है, चाहे वो प्रोफेशनल कोर्सेज हो या टेक्निकल कोर्सेज हो, प्री मैट्रिक हो या फिर पोस्ट मैट्रिक। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि कुछ इस तरह का इंटरफेस है, जहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन जो आएगा वो आएगा आपके स्कूल का नेम, उसके बाद आपका कोर्स क्या है, उसके बाद आपकी एप्लीकेशन आईडी, आपका स्टूडेंट का नेम, आपके फादर का नेम, उसके बाद आपका रिलीजन, फिर आएगा कैटेगरी, फिर आएगा जेंडर, उसके बाद आएगा कितना अमाउंट आपको मिला है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं छः हज़ार पचास, छः हज़ार तीन सौ पंद्रह, ग्यारह हज़ार पचास, सात हज़ार तीन सौ पंद्रह, अट्ठाईस हज़ार सात सौ चालीस रुपये ये स्कॉलरशिप का अमाउंट है। और यहाँ पे आपको बताता हूँ कितने स्टूडेंट्स हैं टेक्निकल कोर्सेज़ में। जिस ज़िले का मैंने चेक किया है तीन सौ छत्तीस स्टूडेंट की ये लिस्ट है। तो आप लोग इस तरह से चेक कर सकते हैं कि किस स्टूडेंट को कितना अमाउंट मिला है स्कॉलरशिप का। सो फ्रेंड्स, I think आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी और यूपी स्कॉलरशिप का और नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल का फॉर्म किस तरह से आप लोग अपने मोबाइल से फिल कर सकते हैं, इस पर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देखिए और आप लोग अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दिएगा। Thank you friends, have a nice day.